हेलो गाईज ईशा के व्लोग्स में आपका फिरसे स्वागत है कैसे हैं आप सब आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं भी पिल्कुल ठीक हूँ यह देखिए मेरे घर पे आज क्या है यह मुरब्बा यह मुरब्बा बांस का मुरब्बा है यार मैंने पहली बार देखा है औ मौंग दाल खाने के बाद भी मेरे पेट में कुछ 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 हो रहा था यानि खाने का दिल कर रहा था तो आलवेज अवेलेबल बंदा यही पर बैठा हुआ था मैंने से का प्लीस होड़े आज समोसे खिला दे इसने मना कर दिया क्योंकि शाम हो रही थी और इसने का कि चुप चाप खाना खाले ना लेकिन अब समोसे तो में लेने नहीं जाओंगा मैंने कहा ठीक है यह तो नहीं जाएगा तो फिर मैंने उसके बाद की शाम की पूजा और देखे मैं आपको अपना मंदिर दिखाती हूँ कि तब प्यारा लग रहा है बाहर आई हुई थी मेरी कजन यह शाम को मेरे लिए कुछ न कुछ खाने के लिए जरूर लेकर आती है क्योंकि नवरातरे चल रहे हैं तो यह परशाद के तोर पे फ्रूट्स वगरा कुछ भी लेकर आती है और मुझसे पूछ रही थी क्या बना रहे हो तो मैं अपनी फेवरेट सबजी बना रही थ मैंने तैयारी अलरड़ी कर रही थी देखो सबजी बनके कि अच्छ लग रही है और सच्छ में बहुत ही यम्मी भी बनी थी मैं कभी-कभी खाना मनाती हूँ कभी-कभी-कभी-कभी मिनी दुबारा आ गई और मुझे कहती आज यार अपने हाथ की चाए मना की बिला दो मैं नहीं मैंना आगाः continuous लेकिन मेरे घर में घरधनिया नहीं आता है मैंने मम्पी से पैसे मांगें तो हम पैसे मम्मी ने रखे हमें डब्बे के अंदर ओमाइग जिसको देखे हम लोना बहुत ही असे और मजह बता रही थी लोगों की मम्मिया अलमीरा में पैसे रहती है लेक हमने खरीदा बेलन, एक्चली हमारे गर का बेलन थोड़ा खराब हो गया था, बहुत पुराना है, तो उसको किसी ने नोटिस नहीं किया, कल मैंने रोटिया बनाई थी, तो मैंने बड़ा ओक्वर्ड लगा उससे रोटिया बनाना, तो मैंने का ममी ये बेलन तो चेंज करना पड़ेगा हम गई शॉप के अंदर, शॉप बहुत ही सुन्दर लग रही थी, काफी कुछ खरीदने का मन कर रहा था, बट फिर मैंने अपनी पॉकेट की दरफ देगा, और अपनी एमोशन को कंट्रोल किया, तो बेलन पे फोकस करते हैं, यहां पे हमने शॉप की पर को बे बेलन जादा कमफरटेबल रहेगा, और ममी को कौन सा बेलन पसंद आ सकता है, वरना मेरी बेंड बजा देती है, मेरी माता, यह क्यों लेकर आई, वो क्यों लेकर आई, तो मैं को यह दोनों बेलन पसंद आए थे, हमने यहां पे शॉप को इपर को दिये पैसे, और हम लो फूर था, तो मैंने को कहा कुछ चल कुछ खा लेते हैं, लेकिन इसने साफ साफ मना कर दिया, कैती ही मैंने कुछ नी काना, बट मैं थोड़ी सी फूरी हूं, और मेरा मैन थोड़ा खाने को देखके ज्यादा लल लग जाता है, रस्ते में हम रोगरू के एक मेडिकल अगर चाइ पीनी है, तो चुप चाप खड़ी रहे हैं, तो जब तक मैंने चाइए उसने मेरे साथ बहुत सारे कपे मारे, मेर को कहती है, डबा खोले, थोड़ी सी चीनी डालो, चाइपती डालो, आप निकम्मे हो, आप काम नहीं करते हो, तो मैं इसको वहीं बता रही थी कि बेटा काम तो करती हूँ अगर चाई पी नहीं है तो चुप चाप से खड़ी रहा है यहाँ मैं इससे पूछ रही थी कि चाई में मीठा कम या ज़ादा तो इसने मुझे कहा ओपा जी चाई अपने हिसाब नार बना दो तो फिल चाई मैंने अपने हिसाब से बनाई और चाई बहुत अच्छी बनी दी जो कि इसने मुझे चाई पेने के बाद एक अच्छा सा कॉंप्लिमेंट भी दिया कि आपने चाई बहुत ही टेस्टी बनाई थी फिर उसके बाद आगया मेरा भाई और मेरे भाई से यह फिर से वही बहस करने लगे कि आपने मुझे आइफोन 15 की पार्टी नहीं दी कोई पार्टी करो जब तक पार्टी नहीं मिलेगी यह शांती से नहीं बैठने वाली है देखे हमने चाई के साथ फिर बिस्किट खाए और चाई का कलर भी किता मस लग रहा है यस मैं चाई भी बना सकती हूँ वैसे उसके बाद इसने किया हमारा थोड़ा सा एंटरेटेन्मेंट और जो पुरानी आटी पुराने जमाने में जैसे डांस किया गरती थी वैसे इसने हमें दिखाया डांस जिसको देखकर हम बहुत असे जमीन पर लेट लेट कर डांस कर तो आज के व्लोग में सिर्फ इतना ही आई होप कि आपको आज का व्लोग बहुत अच्छा लगा होगा मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें बाई बाई मिलते हैं नेक्स व्लोग में